Hello student, welcome back of my online classes. Myself Beauty Tiwari from Satyam Shiksha Sadan. I hope all are fit and fine. उम्मीद करती हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और अपने घर पे सुरक्षित होंगे। डियर स्टूडेंट, प्रीवियस क्लास में हम लोगों ने स्टडी किया था कि what is importance of water in रगेज इन our body, यानी रगेज और वाटर का क्या इंपॉर्टेंस है हमारे बॉडी में और ये क्या भूमिका निभाते हैं हमारे बॉडी में और कैसे हमारे बॉडी को मेंटेन करके रखते हैं। तो डियर स्टूडेंट, आज जो है हम लोग स्टडी करने जा रहे हैं कि फिट, यानी how to fit our body, that means how to keep fit our body, यानी हम अपने बॉडी को जो है कैसे फिट रख सकते हैं उसके बारे में समझेंगे। तो let us start to know. Muscles become weak and flabby if they are not used for a long time, यानी जो मसल्स होते हैं, जो मांसपेशियां होती हैं हमारे शरीर की, वो बहुत ही वीक और लचीला हो जाती हैं, यानी बहुत ही लचीलापन हो जाती है अगर हम उसे काफ़ी समय तक, लंबे समय तक प्रयोग न करें तो। Regular exercise help to develop and tone up our muscles, यानी प्रतिदिन व्यायाम जो है हमारे शरीर के, यानी हमारे मांसपेशियां के टोन जो होता है, जो छोटे छोटे कोशिका होते हैं, उसको विकसित करने में मदद करता है, यानी उसे क्या करता है, स्ट्रॉन्ग बनाता है। During exercise air is pumped in and out of lung at a faster rate, यानी एक्सरसाइज के दौरान, व्यायाम करने के दौरान जो है हवा जो है हमारे बॉडी में क्या करता है, पंप करता है, यानी इन करता है, और हमारे लंग्स का जो रेट होता है, यानी जो वर्क, वर्क स्पीड होता है वो फास्टर हो जाता है। Thus more oxygen is taken in, यानी उस समय क्या होता है कि हम अत्यधिक मात्रा में ऑक्सीजन जो है हमारे अपने बॉडी के अंदर लेते हैं और more carbon dioxide and water vapour are given out, और अत्यधिक मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड और जल वाष्प को अपने बॉडी से बाहर करते हैं। यानी हमारा बॉडी का क्या होता है, स्पीड बढ़ जाता है, जिसके वजह से ऑक्सीजन को जो है हम लोग अत्यधिक मात्रा में अपने अंदर लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड और जलवाष्प को बाहर करते हैं। The heart also beats at a faster rate during exercise and blood, यानी हमारा हृदय का जो धड़कन भी है वो क्या है, व्यायाम करने के दौरान जो है बढ़ जाता है और ब्लड सर्कुलेशन भी फास्ट हो जाता है। सर्कुलेट्स फास्टर, यानी हमारा बर्ड्स क्या, ब्लड क्या होता है, वो सर्कुलेशन जो होता है वो तीव्र हो जाता है। Exercise helps the nervous system by supporting more oxygen to brain. We must play outdoor games to keep our fit और बॉडी फिट। यानी डियर स्टूडेंट, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि एक्सरसाइज जो है हमारे बॉडी में क्या हेल्प करता है, तो ये हमारे नर्वस सिस्टम को भी ये मदद करता है, जिसमें जो है अत्यधिक मात्रा में ऑक्सीजन का सप्लाई हो पाता है और हमारा ब्रेन जो है उसके लिए सबसे इम्पोर्टेंट क्या है, ज़रूरी है कि हम आउटडोर गेम खेलें, यानी बाहरी जो गेम होता है जैसे कि कबड्डी हो गया या फुटबॉल हो गया, तो इन सारे जैसे मतलब जो भी गेम्स होते हैं उसे हमें अपने बॉडी को मेंटेन रखने के लिए, स्वस्थ रखने के लिए हमें आउटडोर गेम खेलना चाहिए।
नेक्स्ट है कि postures is the position in which we hold our body when we sit, stand और मूव। यानी पोस्चर्स क्या है, एक ऐसा अवस्था है जो हमारे बॉडी को क्या करता है, जब हम बैठते हैं या खड़ा होते हैं या घूमते हैं तो हमें हमेशा ये ध्यान रखना चाहिए कि वो कंडीशंस कैसा होना चाहिए। तो पोस्चर्स यानी हमारे बॉडी को स्थिर रखना चाहिए और स्ट्रेट रखना चाहिए। We must sit and stand straight, यानी जब कभी भी हम लोग बैठते हैं या खड़े होते हैं तो बिल्कुल सीधे सीधे पोजीशंस में खड़े होना चाहिए। We must walk upright, और अगर हम चलते भी हैं तो बिल्कुल सीधा, यानी बिल्कुल हमारा बॉडी जो है स्ट्रेट होना चाहिए। Correct postures give a graceful appearance to our body, यानी अगर हम करेक्ट पोस्चर्स में अगर अपने बॉडी को रखते हैं तो ये हमारे बॉडी को क्या करता है, फुल अपीयरेंस देता है, यानी हमारे बॉडी को स्ट्रेट रखता है और बॉडी को फिट रखता है। It improves the flexibility of our joint, और एक्सरसाइज जो होता है या करेक्ट पोस्चर जो होता है हमारे जॉइंट को भी फ्लेक्सिबिलिटी बनाता है, यानी हम उसे आसानी से मोड़ सकते हैं और उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो सकता है। हमारा जो हड्डी है वो मूल रूप से क्या होता है कि फ्लेक्सिबल, मतलब कि जैसे कि ज्वाइंट, यानी हमारे ज्वाइंट को फ्लेक्सिबल बनाता है, यानी उसको हम आसानी अपने इच्छा अनुसार मोड़ सकते हैं, घुमा सकते हैं और उस कंडीशन में कोई प्रॉब्लम नहीं हो सकता है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे बच्चे जो हैं गेम खेल रहे हैं, यानी ये क्या है, आउटडोर गेम है और इससे क्या होता है, हमारा बॉडी फिट होता है। उसके बाद रनिंग हो गया, योगा हो गया या प्लेइंग मतलब हो गया या वॉकिंग हो गया, यानी हमें अपने बॉडी को फिट रखने के लिए क्या-क्या ज़रूरी है, तो एक्सरसाइज, योगा या आसन करते हैं या हम वॉक करते हैं, तो ये सब जो है हमारे बॉडी को फिट रखता है और हेल्दी बनाता है। तो डियर स्टूडेंट, हम लोगों ने देख लिया कि कैसे बॉडी को फिट रखेंगे और नेक्स्ट टॉपिक में हम लोग डिस्कस करेंगे टुमारो की एनफ रेस्ट, यानी हमारे बॉडी के लिए कितना नेसेसरी होता है रेस्ट, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो डियर स्टूडेंट, आज के लिए बस इतना ही, that's all.